हाय एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। 10 मई को यूनाइटेड नेशन General Assembly में भारत ने Palestine के फेवर में वोट किया। इसका मतलब है कि भारत चाहता है कि Palestine United Nation General Assembly का मेंबर बने। अब इस चीज को आप वीटो पावर से बिल्कुल भी कंफ्यूज मत कीजिएगा। इसी में हमारे बीच जितने भी लोग जियोपॉलिटिकल न्यूज को एक्टिवली फॉलो करते हैं उनको ये बात तो डेफिनेटली मालूम पड़ चुका होगा अब तक कि United Nation as an organisation ये कंप्लीट तरीके से एक फेल्ड ऑर्गेनाइजेशन है। क्या है ये Palestine का यूनाइटेड नेशन General Assembly में वोटिंग का मामला, इसके बारे में हम जानेंगे। मगर इस वीडियो में आगे बढ़ो इससे पहले आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। सो ये 10 मई का वोटिंग का रिजल्ट है जहां पे 143 कंट्रीज ये चाहते हैं कि Palestine United Nation General Assembly का मेंबर बने। वहीं पे 9 देश नहीं चाहते हैं कि Palestine United Nation General Assembly का मेंबर बने और 25 देशों ने ये प्रेफर किया कि वो एब्सेंट हो जाएं। हालांकि एब्सेंट होने का मतलब भी कितनी बार ऐसा होता है कि वो रेजोल्यूशन को सपोर्ट या अपोज कर रहे हैं। यहाँ पे अगर किसी भी तरीके से जिन देशों ने एब्सेंट किया है, अगर इसमें से हम ये मान लें कि वो सारे देश प्रेजेंट होते हैं तो या तो वो फेवर में वोट करते हैं या तो वो अगेंस्ट में वोट करते हैं। तो इसका मतलब ये है कि उनका जो माइंडसेट है या उनका जो आइडियोलॉजी है वो डायरेक्टली एक्सपोज हो जाता। तो कितनी बार एब्सेंट इसलिए भी होते हैं कि वो अपने आप को एक्सपोज नहीं करना चाहते हैं। आज के डेट में General Assembly में टोटल 193 कंट्रीज हैं। अगर Palestine सक्सेसफुली इसमें आ जाता है तो टोटल हो जाएंगे 194 कंट्रीज। इसका मतलब ये होता है कि Palestine एज एन कंट्री का जो वैल्यू है या जो उसका एक इंपैक्ट है वो और बढ़ जाएगा ग्लोबल प्लेटफॉर्म पे। उसके साथ एक बात और ऐड कर दूं कि अगेंस्ट जो वोटिंग करने वाले थे इसमें एक तो डेफिनेटली Israel था और दूसरा यूएस भी था और साथ में सात अलग और भी देश थे जिनका कि शायद कोई खास काउंटिंग या कोई खास इनका इंपैक्ट है भी नहीं। क्योंकि Palestine चाहता है कि वो यूनाइटेड नेशन General Assembly का मेंबर बन जाए, तो अगर आप कहीं का भी मेंबर बनते हैं तो कुछ वहां के नियम कानून होते हैं जिसको फॉलो करना होता है, तो वैसा ही कुछ यूनाइटेड नेशन General Assembly का भी है। ये बाकायदा यूनाइटेड नेशन के वेबसाइट पे आपको ये आर्टिकल मिल जाएंगे, जिसको कि अगर आप और इंटरेस्टेड है तो आप और अच्छे तरीके से पढ़ के इस सब्जेक्ट के बारे में और भी क्लैरिटी आप डेवलप कर सकते हैं। सो बेसिकली अगर आप इस पूरे आर्टिकल को पढ़ेंगे तो आपको दो तीन चीज मालूम पड़ेगा कि यूनाइटेड नेशन का मेंबर बनने के लिए एक तो उस देश को रिस्पॉन्सिबल होना चाहिए, रिस्पॉन्सिबल इन द सेंस उसे किसी भी तरीके से ये नहीं दिखाना चाहिए कि उसके देश में ह्यूमन राइट्स वायलेशंस होते हैं या उस देश में इक्वालिटी की बात नहीं होती है या वो देश किसी भी तरीके से अननेसेसरी वॉर में उलझा रहता है। दो तीन बातें मैं आप लोगों को बहुत ही स्पष्ट बताना चाहता हूं कि अगर आप यूनाइटेड नेशंस के वेबसाइट पर जाके आप पढ़ेंगे तो यहाँ पे दुनिया भर की जितनी जो तमाम अच्छी अच्छी बातें हैं सारी यहाँ पे बात लिखी हुई है। लेकिन वहीं जहाँ पे जब दुनिया के सामने रियल चैलेंजेस आता है तो आपको समझ में आता है कि यूनाइटेड नेशंस और इसके जो अलग अलग ऑर्गेनाइजेशंस है ये किस तरीके से परमानेंट members के सामने घुटने टेक के खड़ा होते हैं। यूएस ये नहीं चाहता है कि Palestine मेंबर बने यूनाइटेड नेशंस का, और इसके पीछे यूएस के द्वारा कोई खास वैलिड रीजंस भी नहीं दिए गए हैं। कहने का मतलब है कि यूनाइटेड नेशंस एक क्लब है जहां पे जो इसके पांच परमानेंट कंट्रीज हैं, जिसमें देखा गया है कि यूएस, यूके और फ्रांस एक तरफ वोट करते हैं और चाइना और रशिया एक तरफ वोट करते हैं। क्योंकि भारत के साथ और भी देश ये चाहते हैं कि Palestine मेंबर बने General Assembly का, लेकिन ये रास्ता अभी इतना सिंपल नहीं है। अभी ये रेजोल्यूशन जाएगा Security Council में और जैसे ही Security Council में ये मामला पहुंचेगा वैसे ही यूएस इसको वीटो कर देगा। क्यों? क्योंकि यूएस पिछले महीने इस प्रपोजल के ऊपर ऑलरेडी वीटो कर चुका है। तो कहने का मतलब है कि जो 143 कंट्रीज का जो मैंडेट है वो कंप्लीट तरीके से वेस्ट हो जाएगा। तो ये भी हमारे सामने एक बहुत ही बेस्ट एग्जाम्पल है जहां पे पांच वीटो कंट्रीज के पावर के सामने रेस्ट ऑफ द कंट्रीज का जो मैंडेट है, जो उनका ऑब्जेक्टिव है, वो कंप्लीट तरीके से डिफीट हो जाता है। यूनाइटेड नेशन Security Council क्या है? तो ये भी यूनाइटेड नेशन का एक विंग कह ले या एक ब्रांच कह ले जहां पे पीस एंड प्रॉस्पेरिटी की बात होती है, जहां पे अगर दुनिया में कहीं पे भी कॉन्फ्लिक्ट शुरू होता है तो यूनाइटेड नेशन Security Council में उसके बारे में स्पेसिफिकली बात होता है और कोशिश किया, किया जाता है कि किस तरीके से उस वॉर को रोका जा सके। हमारे पास ऐसे अनगिनत एग्जाम्पल है जहां पे यूएस ने वीटो लगाया क्योंकि वहां पे रशिया उस रेजोल्यूशन को फेवर करता था, और ठीक वैसे ही हुआ कि जब रशिया किसी चीज पे वीटो लगाया तो उस चीज को यूएस फेवर करता था। तो कहने का मतलब है कि ये जो ऑर्गेनाइजेशन है ये सिर्फ और सिर्फ पांच देशों का ऑर्गेनाइजेशन है, जिसके बारे में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ऑफिशियली बहुत बार ये कह चुके हैं कि इस ऑर्गेनाइजेशन में रिफॉर्म की सख्त आवश्यकता है। यूएस डेफिनेटली इस रेजोल्यूशन को वीटो करेगा क्योंकि ये रेजोल्यूशन डायरेक्टली अगेंस्ट है इसराइल का, और यूएस वो पहला देश है जब इसराइल बना था तो बनने से महज ग्यारह मिनट में ही यूएस ने उसको कंट्री का रिकॉग्निशन दे दिया था। और जिस तरीके से कंट्री इसराइल का फॉर्मेशन होता है ये दोहराने की जरूरत नहीं है कि वो कितना अपने आप में ही एक गलत था। वहीं अगर बात किया जाए तो दो हज़ार बारह से यूनाइटेड नेशन में Palestine को as an non voting observer का इनको राइट मिला था। कहने का मतलब है कि यूनाइटेड नेशन में कोई भी डिस्कशन होगा उसमें Palestine पार्टिसिपेट कर सकता है, लेकिन ये डिस्कशन में पार्टिसिपेट नहीं करेगा। कहने का मतलब है कि ये बैठ के उन सभी चीजों को ऑब्जर्व करेगा, लेकिन ये किसी भी तरीके से अपने विचार को व्यक्त नहीं करेगा। वहीं पे अगर बात किया जाए तो पर्सनली मेरा भी ऐसा मानना है कि सात अक्टूबर को जो हमास ने किया था वो तरीका बेहद गलत था, लेकिन आप इस चीज को जस्टिफाई कैसे करेंगे कि लगभग चालीस हजार से भी ऊपर लोग मारे जा चुके हैं और पूरे के पूरे जो गजा जो शहर है, जो एरिया है, उसको पूरा जमीन में मिला दिया गया है। और जिस तरीके से ऑलमोस्ट सेवेंटी परसेंट जो किलिंग हुआ है वो सिर्फ औरतों और बच्चों को हुआ है। अगर ये जेनोसाइड नहीं है तो जेनोसाइड का फिर डेफिनेशन क्या होता है, यूएस इसे बताए। वहीं अगर आप गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का ऑफिशियल स्टैंड देखेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि भारत बहुत पहले से ही टू नेशन सोल्यूशन की बात करते हुए आया है, जहां पे भारत हर वक्त ये कहा है कि कॉन्फ्लिक्ट कोई सोल्यूशन नहीं है, अगर आप जब तक मिल बैठ के बात नहीं करेंगे तब तक इस चीज का रेजोल्यूशन नहीं निकलेगा। और उसके बाद भारत एनुअली पांच मिलियन अमेरिकन डॉलर्स का एड भेजता है Palestine को। तो मोर और लेस अगर आप गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का स्टैंड देखेंगे इस चीज में तो बहुत ही क्लियर है, और समय दर समय भारत टू स्टेट सोल्यूशन को प्रपोज करता हुआ आया है। और ऑलमोस्ट देश में जिसकी भी सरकार रहे उनका ऑलमोस्ट जो स्टेटमेंट या उनका ऑलमोस्ट जो स्टैंड है वो टू स्टेट सोल्यूशन की तरफ ही बताता है। तो अगर हम इस वीडियो को कंक्लूड करें तो हमें कुछ बातें बहुत ही क्लियरली समझ में आता है कि geopolitics.
में आपका दोस्त कोई नहीं होता। अगर आप एक वीकर कंट्री हैं तो आपका कहीं से कोई रिकॉग्निशन नहीं है। उसके बाद यूनाइटेड नेशन के ऑलमोस्ट सभी डिवीजन में जल्द से जल्द चेंजेस या अमेंडमेंट की जरूरत है। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you, take care, good bye.